दिखाना जताना इशारा करना तो क्या दिखाना खिक है देखिये क्या दिखाना है और जताना है Emotions दिखाना और जताना है भावनाओं को, feelings को या इशारा करना है किसी situation की दरब अब देखिए sentences से आपको clear हो जाएगा She evinced great sorrow for what she had done उसने गहरा दुख जताया दुख क्या होता है? Emotion होता है जो उसने किया उसके लिए उसने दुख जताया या दिखाया दुख को दिखाया जताया एक एक्स्प्रेशन है ठीक है? तो एक्स्प्रेश भी हो गया The story evinces towards the plight of farmers अब देखिए ये जो कहानी है ये इसारा कर रही है इसारा कर रही है किसी situation की तरफ किस situation की तरफ plight of farmers इसानों की दशा की तरफ plight मतलब दशा इसानों की दशा की तरफ इसारा कर रही है तो एक तरह से देखिए situation हो गया जिदर ये कहानी इसारा कर रही है अगला sentence देखिए He evinced no interest in the project उसने प्रोजेक्ट में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई या जताई बात एक ही हो गया दिखाना और जताना ठीक है तो एक तरह से emotion जताना एक्सप्रेस करना ठीक है ठीक है दिखाना या इशारा करना किसी condition की तरफ तो तीनों sentences से आपको सब कुछ ग्लियर हो रहा होगा तो दिखाना दिखाना प्राइब जचाई खेल प्राइब जाए आए